आज की कहानी एक अमीर आदमी से शुरू होती है और इस आदमी का नाम कायल था आज वो कई दिनों बाद अपने घर वापिस आया था और उस पर दूर से कुछ लोग नजर रखे हुए थे कायल एक बड़ा आदमी था और इसी कारून उसके घर के बाहर काफी सक्यूरिटी थी कायल के अंदर जाने के बाद उसकी सक्यूरिटी एक बाक्स लेकर जाती है ये बाक्स काफी खास था और कायल इसे अपने साथ ही लेकर आया था अब कायल जैसे ही अपने कमरे में आता है तो वो सबसे पहले फ्रेड नाम के आदमी से मिलता है फिर वो फ्रेड को बाक्स कोल क दिखाता है और इस बॉक्स में एक जिन्दा लड़की कैट थी लड़की काफी डरी हुई थी और काईल उसे चुप रहने को कहता है इसके बाद वो बॉक्स बंद कर फ्रेड से कहता है मुझे बूख लगी है काईल की बात सुनकर फ्रेड सब समझ गया था कि अब उसे क्या कर ना है फ्रेड के जाने के बाद काईल गाने सुनने लग जाता है ताकि खाना तयार होने तक वो बक्त बिता सके दूसरी तरफ जो लोग काईल के घर पर नजर रखे हुए थे वो अब एक्शन में आ चुके थे इन में से एक लड़के का नाम बॉब था और लड़की का नाम मिकी था उदर फ्रेड ने काईल के लिए खाना बना लिया था और खाने की खशबू सूंकर काईल बहुत खुश होता है उसी वक्त घर के बाहर वाब सक्योर्टी वालों को बीट रहा था और उसका तीसरा साथी पीटर बेहोश हो चुके सक्योर्टी वालों को वैन में कैद कर रहा था घर के अंदर फ्रेड काईल के सामने उसी लड़की के हाथ प्रोजता है जिसे काईल बॉक्स में कैद करके लाया था फिर वो काईल के सामने लड़की का और भी मीट रखता है और इतना मीट देहकर काईल बहुत कुश होता है अब वो जैसे ही मीट खाने लगता ह तभी वहां मिक्की आ जाती है वो आते ही फ्रेड को एक तस्वीर दिखा कर पूछती है ये लड़की कहा है इसके जवाब में फ्रेड और कायल कुछ नहीं बोलते और तभी मिक्की की नजर मीट पर पड़ती है लड़की के हाथों और मीट को देहकर वो सब समझ गई थी कि फ्रेड और कायल कैनिवल हैं और इन दोनों ने उस लड़की को मार दिया है उन दोनों का सच जानकर वो तब तक गोलियां जलाती है जब तक कायल और फ्रेड की मौत नहीं हो गई थी कुछ देर बाद बाब, पीटर और मिक्की तीनों दोस्त अपनी वेन में बैठकर वापिस लौट रहे थे दरसल कायल जिस लड़की का मीट खाने वाला था वो लड़की मिकी की बहन थी ये तीनों उसे ही बचाने के लिए कायल के घर गए थे लेकिन फ्रेड ने उसे पहले ही काट दिया था अगले दिन सुबा ये तीनों दोस्त एक हॉस्पिटल में आते हैं इस हॉस्पिटल में लिवा नाम की एक औरत दाखिल थी और उसकी देखवाल उसकी बेटी टीना कर रही थी ये तीनों दोस्त यहां बिमार लिवा को मिलने आई थे क्यूंकि उसकी तबियत काफी खराब थी दरासल लिवा ने ही इन तीनों को कायल और फ्रेड के बारे में बताया था लिवा को बचपन से ही कुछ विजन्स दिखते थे और इन विजन्स में उसे कई बार पता चल जाता था कि किस की जान खत्रे में है लिवा मिकी को काफी समय से जानती थी और उसे जैसे ही अपने विजन्स में दिखता है कि मिकी की बहन की जान खत्रे में है तो वो उसे सब बता देती है उसी रात जब लिवा सो रही थी तो उसे फिर से विजन्स दिखने लग जाते है इन विजन्स में वो देखती है कि कुछ लोग एक परिवार को अगवा कर रहे है इस परिवार में एक माँ बेटे थे और उन्हें जवरदस्ती घर से उठाया जा रहा था लिवा को विजन्स में सब नज़र आ रहा था और उसे ये भी पता चल जाता है कि किड्नेपर किस तरफ जा रहा है थोड़ी देर में टीना मिकी के पास आकर कहती है मेरी मा तुम से अभी मिलना चाहती है टीना की बात मान कर मिकी हॉस्पिटल में आ जाती है और वहां लिवा उससे कहती है मैंने अभी अभी अपने विजन्स में देखा है कि दो लोगों ने एक फैमली को अगवा कर लिया है ये लोग बहुत खतरनाक है वो पूरी फैमली को पहले तडपा तडपा कर मारेंगे और फिर उन्हें खा जाएंगे इस पर मिकी कहती है कि मैं अब कुछ नहीं कर सकती तो में जैसा पुलिस को बताना चाहिए अब लिवा कहती है पुलिस मेरी बात पर यकीन नहीं करेगी अगर वो किसी तरह यकीन कर भी लेगी तो तब तक तो काफी देर हो जाएगी इतना कहकर वो मिक्की को समझाने लग जाती है कि तुम्हे उस फैमिली को बचाना चाहिए उसके बार बार समझाने पर मिक्की फैमिली की मदद करने के लिए तयार हो जाती है सुबह होते ही मिक्की बाब को सारी बात बताती है और वो भी मिक्की के साथ जाने के लिए तैयार हो जाता है शहर से दूर एक विरान सी जगा पर इस जगा में ग्रे नाम की एक औरत बिली नाम के एक लड़के से बातें कर रही थी इन दोनों के इलावा जहां लीला नाम की भी एक औरत थी और इन तीनों को जहां किसी ने कैद कर रखा था अब आता है इस कहानी का किलर और उसे देखकर तीनों कैदी डर के मारे कांपने लग जाते है किलर आते ही सबसे पहले बिली को पकड़ता है और फिर उसे दिवार से मार मार कर बेहोश कर देता है बिली के बेहोश होने के बाद वो उसे उठा कर वहां से चला जाता है थोड़ी देर बाद वो फिर से बापिस आता है और इस वार वो जैसे ही ग्रे की तरफ बढ़ने लगता है तो लीला चिला कर उससे पूछती है तुमने मेरे बेटे का क्या किया? इस पर किलर उसके पास आकर कहता है डरो मत पहले में तुमें खाऊंगा और फिर तुमारे बेटे को इतना कहकर वो उसे दिवार से मारता है और लीला बेहोश हो जाती है दरासल लिवा ने जिस फैमली को अगवा होते देखा था वो फैमली लीला की ही थी कुछ देर बाद किलर ने अब ग्रे को एक क्रॉस पर टांग रखा था फिर वो ग्रे के पेट को चीर कर उससे एक बड़ी सी चेन खीचने लगता है अब ग्रे गला फाड़ कर जोर जोर से चिलाती है लेकिन किलर ऐसा पत्थर दिल इनसान था कि वो रुकने का नामी नहीं ले रहा था वो चेन को खीच खीच कर ग्रे के पेट से आरपार कर रहा था वैसे इस किलर की एक कैनिबल बहन भी थी और उसका नाम कैट था घर के तैखाने में किलर ग्रे को टॉर्चर कर रहा था जबकि घर के ऊपर उसकी बहन ग्रे की चीखे सुनकर बहुत कुश हो रही थी थोड़ी ही देर में ग्रे तड़ब तड़ब कर मर जाती है जिसके बाद किलर वहां से चला जाता है दूसरी तरफ मिक्की और बाब तेजी से उसी तरफ बढ़ रहे थे जिस तरफ लिवा ने उन्हें जाने को बोला था लिवा ने अपने विजन्स में देख लिया था कि किलर और उसकी बहन कहां रहते है इन दोनों के साथ टीना भी थी ताकि जुरूरत पढ़ने पर वो भी इनकी मदद कर सके कुछ तेर बाद कैट घर में अकेली थी उसका केलर भाई किसी काम से बाहर गया हुआ था उधर बाब और मिक्की भी केलर के घर के पास पहुँच गए थे वो टीना को वैन में ही रुकने को कहते है उसी वक्त कैट ग्रे की लाश के पास आती है जो घर के बाश रूम में पड़ी थी वो आते ही उसकी लाश से मीट काटने लग जाती है और फिर मीट पर उसका खून भी डालती है अब कैट मज़े से ग्रे का मीट खाते खाते बाश रूम से निकलाती है दूसरी तरफ मिक्की और बाब एक स्टोर में पहुँच गए थे जिसकी एक दिवार के पीछे वही तैखाना था जिसमें लीला कैट थी उसे जैसे ही एहसास होता है कि स्टोर में कोई आया है तो वो मदद मागने लग जाती है उसकी आवाज सुनकर मिक्की उसे शान्त रहने को कहती है और फिर वो बाब से कहती है तुम इसकी मदद करो और तब तक मैं घर की तरफ जाती हूँ कुछ देर बाद कैट को एहसास होता है कि जैसे घर के बाहर कोई हो लेकिन इससे पहले उसे खिड़की से कुछ नजर आता मिक्की जल्दी जल्दी छुप जाती है कैट जैसे ही खिड़की से दूर होती है तो मिक्की घर में गुसाती है वो देखती है कि पूरे घर में जगा जगा खून और लाशें बिची थी उसे घर के कमरे में लीला का बेटा भी दिख जाता है इससे पहले वो उसके पास चापाती तभी कैट उसे पकड़ देती है हालंकि मिक्की उस पर गोलियां चलाने की कोशिश करती है लेकिन कैट बार बार उसका निशाना खराब कर देती थी उधर बाव भी तैखाने में आ चुका था जिसके बाद वो जल्दी जल्दी लीला के हाथ खोलता है और इधर घर के अंदर मिक्की और कैट लड़ती लड़ती किचन तक पहुँच चुकी थी और इसे बीच मिक्की कैट के चेहरे पर गरम गरम पानी फेंग देती है गरम पानी के कारण कैट का चेहरा काफी जल चुका था और फिर वो भाग कर बच्चे के पास जाती है अब वो जोर से चिलाती है अगर तुम अभी मेरे सामने नहीं आई तो मैं बच्चे को मार दूँगी कैट की दमकी काम कर गई थी और मिक्की उसके सामने आ जाती है अब कैट उसे गन नीचे रहकर अपनी तरफ फेंगने को कहती है बच्चे की जान बचाने के लिए मिक्की ऐसा ही करती है और गन कैट के हाथों में आ जाती है अब वो जैसे ही उसे गोली मारने लगती है तबी वहाँ बॉब पहुच जाता है वो आते ही कैट पर कई गोलियां चलाता है जिसके बाद उसकी मौत हो गई थी कैट की मौत के बाद वो जल्दी जल्दी बच्चे को उठा कर घर से बाहर निकलाते है वो जैसे ही बाहर आते है तो लीला अपने बेटे को देखकर बहुत कोश होती है अचानक तभी ये गाड़ी की अबाज आती है और उसे सुनकर लीला कहती है वो आ गया ये सुनकर मिक्की बॉब से कहती है तुम लीला को लेकर वैन की तरफ जाओ तब तक मैं किलर को देखती हूँ ये सुनकर बॉब और लीला वैन की तरफ जाते है जबकि मिक्की वहीं रुपकर गाड़ी आने का इंतिजार कर रही थी थोड़ी ही देर बाद उसके सामने एक गाड़ी आकर रुपती है जिसके अंदर किलर बैठा था वो किलर को गाड़ी से बाहर निकलने को कहती है लेकिन किलर उसकी तरफ एक कटा हुआ सिर फेंगता है सिर देहकर मिकी बहुत डर जाती है और फिर वो गन की सारी गोलियां गाड़ी पर चलाती है उसकी गन खाली हो चुकी थी लेकिन किलर अभी भी जिन्दा था आमने ही बॉब को चाकू मार कर अदमरा कर देता है अब किलर टीना को मारने वाला था और तभी पीछे से मिक्की आकर किलर पर कई वार करती है इससे पहले कि किलर खुद को संभाल पाता मिक्की उसके गले में चेन डाल कर उसे गड़े में फेंग देती है और टीना जल्दी ज झाल